हिंदू धर्म में मौली का विशेष महत्व होता है। इसे कई जगहों पर कलावा भी कहा जाता है। किसी भी पूजा या अनुष्ठान शुरू करने से मौली बांधने की परंपरा सदियों से चली आ रही है। लाल सूत से बने इस धागे को रक्षा सूत्र भी कहा जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मौली बांधने की परंपरा सदियों से चली आ रही है। इंद्रदेव को इंद्राणी ने और वामन भगवान ने दानवीर राजा बलि की कलाई में अमरता के लिए रक्षा सूत्र बांधा था। जानिए मौली क्यों बांधते हैं, इसके साथ ही जानिए बांधने का तरीका और कब बांधना शुभ होता है। मौली का अर्थ है सबसे ऊपर। हाथ में बांधने के कारण इसे कलावा भी कहा जाता है। मौली विभिन्न प्रकार के होते हैं। मौली कच्चा धागा यानी सूत से बनाई जाती है। इसमें तीन रंग होते हैं, लाल, पीला और हरा, लेकिन कई बार पांच धागों से भी बनाई जाती है, जिसमें नीला और सफ़ेद भी जुड़ जाता है। इस कारण मौली के तीन धागों को त्रिदेव और पांच धागों को पंचदेवों का प्रतीक माना जाता है। मौली को धार्मिक आस्था का प्रतीक माना जाता है। किसी भी शुभ काम को करने से पहले इसे बांधकर संकल्प लिया जाता है। इसके साथ ही देवी देवता से जीवन में सुभ्यता पाने की कामना करते हैं। मौली बांधने से त्रिदेवों के साथ त्रिदेवियों का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। इसके साथ ही व्यक्ति को हर बाधा से मुक्ति मिलती है और जीवन में आने वाले हर संकट दूर होता है। इसके साथ ही सुख समृद्धि का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। Asal news bureau report.